ओके, हेलो हेलो जी, कैसे हैं आप? मैं हूं NUMERICAL BOT और ये है मेरा असिस्टेंट बॉट और आपका बहुत बहुत स्वागत है Free Radical Classes पे। आज करेंगे सॉल्यूशन चैप्टर के न्यूमेरिकल्स को और आइए जल्दी से पहला NUMERICAL लेते हैं। तो आज क्या NUMERICAL लेकर आए हैं? Calculate the mass percentage of benzene and carbon tetrachloride if 22 grams of benzene is dissolved in 122 gram of carbon tetrachloride. आपको यहाँ पे क्या निकालना है? आपको यहाँ पे मास परसेंटेज निकालना है। मास परसेंटेज निकालना है किसका? benzene का as well as carbon tetrachloride का आपको निकालना है। तो समझ लो मास परसेंटेज निकालना है, इसका मतलब टोटल से डिवाइड करना पड़ेगा इंडिविजुअल मासेस को और आपका फ्रैक्शन निकल आएगा, उसकी मल्टीप्लाई विद 100 कर देंगे और आपका मास परसेंटेज निकल आएगा। तो पहले जान लेते हैं benzene का स्ट्रक्चर होता कैसा है। हालांकि इस क्वेश्चन में कोई जरूरत नहीं है, फिर भी एक हम रिव्यू के तौर पर, रिकैप के तौर पर देखते चलते हैं benzene कैसा दिखता है। तो benzene में देखो यहाँ पे 6 कार्बन होते हैं, 1 2 3 4 5 6, और इनमें लगे हाइड्रोजन 1 2 3 4 5 6 हाइड्रोजन लगे होते हैं, ठीक है ना। तो ये benzene हो गया। 3 पाई बॉन्ड्स होते हैं अल्टरनेट पोजीशन पे और ये पोजीशन चेंज होती रहती है लगातार। और अगर फॉर्मूला फॉर्म में लिखना तो ऐसे लिखते हैं C6H6, ये हो गया benzene। और अगर हम आगे चल के Organic को सॉल्व करते हैं तो वहाँ पर हम लोग ऐसे benzene को बार बार नहीं बना सकते इतना लंबा वाला, तो फिर हम ऐसा वाला यूज़ करते हैं, ठीक है ना। ओके, साइक्लिक फॉर्म में दिखा देते हैं। अब इस क्वेश्चन में वापस आते हैं, उससे पहले carbon tetrachloride को भी देख लेते हैं। तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है? कार्बन एक ये बीच में लिखा, इस पे ऊपर की साइड Cl और नीचे की साइड Cl, मतलब ये दोनों आप देख रहे हो ऐसे सिंगल दिखाएगा डंडी से, तो इसका मतलब क्या है, ये इन अ प्लेन है, ये दोनों एक ही प्लेन में है। जबकि यहाँ पे डैश दिखाया गया है और इसका मतलब होता है पीछे है क्लोरीन, और यहाँ पे कैसे दिखाया, वेज दिखाया गया, इसको बोलते हैं वेज। वेज मतलब हो गया सामने की तरफ, आपकी तरफ निकला हुआ बाहर की तरफ, ठीक है ना। तो carbon tetrachloride का स्ट्रक्चर कैसा होता है, टेट्राहेड्रल फॉर्म में होता है, और benzene कैसा, प्लेनर है। ओके, और यहाँ देखो benzene कितना दिया है, 22 ग्राम्स दिया हुआ है, और carbon tetrachloride कितना दिया है, 112 ग्राम। इसका मतलब जो ज्यादा अमाउंट में होता है इसको सल्यूट बोलते हैं, और जो कम होता है उसको क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट। क्या सही है? नहीं, उल्टा है। जो कम अमाउंट होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं सल्यूट, और जो ज्यादा होता है अमाउंट होता है उसको क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट बोलते हैं। दोनों को मिला दो क्या बन जाता है, सोल्यूशन बन जाता है, ठीक है ना। तो आओ डेटा लिखते हैं। क्वेश्चन में क्या गिवन है, benzene का डेटा क्या है, benzene दे रखा है 22 ग्राम क्वेश्चन में, और carbon tetrachloride कितना देखा है, 112 ग्राम दे रखा है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, फॉर्मूला लिखते हैं, मास परसेंटेज निकालते कैसे हैं। तो मास परसेंटेज कैसे निकालते हैं, मास ऑफ वन कंपोनेंट जिसका निकालना है मास परसेंटेज उसको ऊपर रखो और टोटल मास से डिवाइड कर दो और फिर परसेंटेज निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है ना। ओके, तो सबसे पहले टोटल मास निकाल लेते हैं। टोटल मास कितना है, 22 ग्राम, और उसके बाद क्या है, किसका, benzene का टोटल 22 और carbon tetrachloride 112, दोनों को जोड़ दो तो क्या बन जाएगा, 114 gram. Total mass of the solution आपके पास आ गया। अब आप क्या करोगे, अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपको आगे बढ़ जाना है और हम लोग क्या करेंगे इसके बाद, ओके, इसके बाद क्या लिखेंगे यहाँ पर हम लोग, मास ऑफ benzene कितना गिवन है 22 ग्राम, और डिवाइड किससे कर देंगे 114 ग्राम टोटल मास से, और मल्टीप्लाई विद 100 कर देंगे, क्योंकि इससे डिवाइड करने का फ्रैक्शन निकलेगा, उसकी मल्टीप्लाई 100 से करने से वो क्या बन जाएगा, परसेंटेज बन जाएगा। तो क्या निकलेगा, हम सॉल्व करके निकालेंगे तो आएगा आंसर क्या, 15.27% इतना आपको benzene मिलेगा कहाँ, सोल्यूशन के अंदर। ओके, अब मास ऑफ carbon tetrachloride निकालेंगे तो इसका टोटल मास कितना है 112 ग्राम डिवाइड बाय 114 ग्राम और मल्टीप्लाई विद 100 कितना आ जाएगा 84.72%। लेकिन हमें ऐसे करने की जरूरत ही नहीं है, और इससे थोड़ी एरर भी आएगी हल्की फुल्की सी। अगर हम ऐसे कर देते हैं टोटल परसेंटेज कितना होता है, हमेशा 100 होता है, और उसमें से कितना माइनस कर दें, जो एक कंपोनेंट की परसेंटेज है माइनस कर दी, तो जो बचेगी वो कितना हो जाएगी, वो दूसरे कंपोनेंट की परसेंटेज हो जाएगी, तो कितनी आ गई 84.73%, और ये एकदम एग्जैक्ट वैल्यू है। अब हमने क्या आंसर लिख देना है, मास ऑफ कितना आया, मास ऑफ benzene कितना आया 15.27, 15.27, और मास ऑफ carbon tetrachloride कितना आया 84.73%। क्या आपको बात समझ में आ गई? क्वेश्चन कितना आसान था, बहुत आसानी से हो गया। आप ऐसे ही न्यूमेरिकल्स के लिए NUMERICAL BOTS में बने रहिए। अभी हम करेंटली सोल्यूशन चैप्टर कर रहे हैं, आगे बहुत सारे चैप्टर आते रहेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और टाटा बाय बाय।